आरोग्य जागरूती कुछ माओं के गोद में Cerebral Palsy नाम के बीमारे से पीडित बच्चे जनम लेते हैं Cerebral Palsy एक Neurological Disorder है जो बच्चों की शाररिक गती चलने फिरने की शमता को शतिग्रस्त करता है Cerebral इस शप्त का अर्थ मस्तिक के दो भाग से हैं और Palsy शप्त का अर्थ शाररिक गती की कमजोरी या समस्या है ये हमारे आसपास ऐसे बच्चें किसी मा के गोद में दिखे तो सारे लोगों की धारना ये हो जाती है कि बच्चे की विकलांगता का कारण सिर्फ मा है पेगनेंसी में माने सही डंग से कुछ खाया नहीं या कुछ जादा खा लिया और कुछ अंदशरदा हैं जैसे ग्रहन में सबजी काट दी या किसी अशुद्ध चीज को लांद दिया ये सारे अरोप स्रिफ मा पे लगाये चाते हैं लेकिन ऐसा नहीं गर्भ में बन रहे बच्चे की गुन सुत्र में होने वाले बदलाव की कारण ये सब होता है दोस्तों आईए अधिक जानकारी हम डॉक्टर विरांची वैद्दे से लेते हैं आरोग जागरूती में जल्दी आरोग जागरूती में और भी वीडियो देखने के लिए आरोग जागरूती को सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल आइकोन दबाना ना भुलें